है कि समाई लगेगा होने के लिए जो गाइज ये है चोटा सा रस्ता तो कल यहां लोगाइज कुछ अप्टरनों स्वागत करते हैं आप सभी लोग को हमारे चैनल पर फिलाल अभी हम लोग फड़वाय वगरा सब लेकर के जा रहे हैं रस्ता बनाने के लिए मेरे साथ मेरा ब बारिस नहीं था लेकिन जैसा ही साम हुआ बारिस ज्यादा होने के कारण में रस्ता नहीं बना पाया था चोटा सा रस्ता तो कल यहां पर देख सकते हो कल मैं इसको मिट्टी दोनों तरफ से भरा था और पानी यहां पी बिल्कुल भी नहीं था लेकिन साम को इतना ज्याद बन रहा है इसमें पूरा ब्लोक हो चुका है तो इसी के करण यहां से पानी जल्दी नहीं जाएगा तो इधर जो है पानी भरने से हम लोग आने जाने में थोड़ा सा दिक्कत होगा इसलिए जो है इस रस्ता को हम अभी थोड़ा सा उच्चा करना है ताकि बरिस होगा भी तो पानी आराम से पार हो करके हम लोग यहां से जा सकते हैं उजड़ना पड़ेगा क्योंकि वहां पर खेती हम लोग नहीं कर पाएंगे रस्ता वहां पर बनेगा इसलिए मैं काम अपना कर लेता हुं यहाँ पे तीक है यह जो रसता है इसको मैं अभी बना लेता हूं अभी समय हो रहा है दो बजर अपना चुका हूं और यह फड़वा लेकर कर सकंव पिर अभी हम जा रहें अपना गार्डिन में जहां पर हम लोग हल्डी लगाएंगे यह देख लिजी यह रेडी हो गया है मैं पूरा मिट्टी यहां से उठा दिया हूँ आधा कल क्या हुआ था फिर इसको मैं अभी कर रहा हूं यहां से सुखाई हुए थे कल रात को बारिज बहुत ज्यादा हुआ था कि यह चोटा सा लाइन हम इसको बनाए है तो इसी में भी यह थल्दी जो है दो तिन पेकेट में रखा हुआ है इसी को हम लोग लगा देंगे यह कुछ इस परकार से अभी इसमें मिट्टी डाल करके इसको बंद कर देंगे तो गय सब होने वाला है इसलिए गाए बेल सब को ह हम दो देंगे से सब चरते हैं लेकिन आगे उसा ही और जैसे इनका प्रेट भर जाता है तो लोग फंदर। तो फाटा से वीडियो थन कोफायव लगाए और चैनल को सब्सक्राइब करेगा और अगर वह ऊप में बाइ बाइ